गुरुर् ब्रम्हा, गुरुर् विष्णुहु, गुरुदेवो महेश्वरह, गुरु साक्षात्परब्रम्ह, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। अज्ञानति मिरांधस्य, ज्ञानांजनशलाकया, चक्षुरुन्मीलितम्येन, तस्मै श्री गुरवे नमहौ। तस्मै श्री गुरवे नमहौ। कीर्तनस्य समात्यनंतरम, परमहम्सह, भगवत्यई प्रणामं कृत्वा, भागवतं, भक्तह, भगवान, ज्ञानिभ्याह नमस्कारह, योगिभ्याह नमस्कारह, भक्तेभ्याह नमस्कारह, इति उक्तवान। अम्प्रति परमहम्सह गोलवरंडे नीलकंठादि भक्तैहि साकं उपविष्टहा अस्ति सर्वत्र कोमुदी प्रसृता अस्ति परमहम्सह नीलकंठेन साकं आनंदेन संलपन्नस्ति स्वी रामक्रिष्टनह अहो ताद्रशानी महांति वचनानी कि मर्थं अहम सर्वेशाम दासानु दासह तरंगहातु गंगायाह एव भवति कदापी गंगा तरंगस्य भवति वा स्वीलकंठाः भवान किमपिवदतु वयम्तु भवान गौरांगह एव इती भावयामह स्री रामक्रिष्टनह किंचित भावा विष्टहासन करुनामयस्वरेन भो भ्रातरह मम अहम इत्यस्य ज्ञानं प्राप्तुम अहम इच्छामी किन्तु कियान प्रयत्नहा कृतहा चेदपि तत नज्ञायमा नमस्ति हनुमा नुक्तवान हे राम कदाचित भावयामि त्वंपूर्णह अहम अम्शह इती कदाचित भावयामि त्वंप्रभुह अहम दासह इती कदाचित यदा तत्वज्ञानं लभ्यते तदा पश्यामि त्वंएव अहम अहमेवत्वं इती नीलकंठह अहम किम्वावदेयं अस्मासु भवान कृपाम कुर्यात। श्री रामकृष्णह हसन् त्वं कतीनाम जनानाम तारणं करोशी तव गानं शृत्वा कतिशु जनेशु उद्धीपनं भवती नीलकंठह भवान तथा वदति किंटु अहमेव यथान निमज्येयं तथा भवता मह्यं आशीर्वादह करनीयह श्री रामकृष्णह हसन् त्वं निमज्यसी यतु ततु थेवलं अमृतसागरे परमहं सहा नीलकंठस्य सहवासे महता आनंदेन अस्ति पुनहा नीलकंठं तव अत्र आगमनं महता साधनेन तपसा यहा प्राप्तव्यहा ताद्रशहा त्वं अस्तु एकम गीतम श्रुनु इति उक्ट्वा गायन्नस्ति यदाचंडी ममग्रिह मायाती तदा कतिचंडी पाठां श्रुनौम्यहं इदानीम परमहं सहा पुनहा वक्तु मारब्धवान परमहं सह भगवती यावदवधी अत्रभवती तावदवधी बहवः जटाधारि योगिनहा अत्रआगच्छंति हसन मास्तर बाबुरामादीन एतेशाम नटानाम सम्मुखे अहम कथम्वा गायेयम इती चिंतयन नस्मि नीलकंठह वयम अतंतह गायंतह भवामह किन्टु अध्य अस्माकं गानेन उरस्कारह प्राप्तह अस्ति झाल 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 झाल